Bharatpur जिले के कामा मेवात क्षेत्र में पुलिस की कार्यशैली पर सवालिया निशान उठ रहे हैं, क्योंकि दो दिन पहले खेतों में घास लेने गई देवरानी जेठानी दो महिलाओं को पास में खनन कर रही कंपनी के करीब छह लोगों ने पकड़ लिया और दोनों के साथ सभी ने सामूहिक दुष्कर्म किया।
एक तो घर वाले और एक मेरी भाभी, वो पहाड़ पे गई झाड़ू काटने के लिए। जी झाड़ू काटने के लिए गई थी, दोनों थोड़ी थोड़ी दूरी पे थी। मेरी औरत जो एक साइड थी और मेरी भाभी जो एक साइड थी काट रही थी। तो गाड़ी कंपनी के आदमी जो पहाड़ में रहते हैं, ड्यूटी करते हैं, ये गए थे उसके पास। उससे बोला पहले तो क्यों आई हो, क्या कर रही हो? वो बोली मैं बुहारी काटने के लिए आई हूँ। फिर उससे बोला तू क्यों आई है, तेरी हिम्मत कैसे पड़ी? उससे गलत सलत बोलने लगे। उसने बोला तुम मेरे पास से चले जाओ, मुझे अपने काम करने दो। फिर वो गाड़ी में से उतरे नीचे, उतर के नहीं नीचे उसका हाथ पकड़ा एक ने, और इसने एक ने पीछे से कोली भर के नहीं, एक ने पैर पकड़ के नीचे पटक दी। उसने रोल मचाई तो मेरी भाभी भाग के आई। वो भाभी भाग के आई तो उसने भी आके नहीं, महेंद्र ने बोला विनोद से, विनोद तुम इसको पकड़ो। उसमें आपस में नाम लेके नहीं, वे भी तीन लोगों ने वे भी गिरा दी। वो गिरा दी तो पीछे उसका कोली वोली भरी, उसके साथ बुरा भला करा, बेइज्जती करी उसकी बढ़िया से। फिर मेरा एक चाचा का लड़का है, वो दुकान करता है उधर पहाड़ पे, वो नांगल की तरफ जा रहा था, रोल सुन के नहीं वह गया उसके पास, तो उनको देख के नहीं वो भाग गए उधर से। फिर हम घर पे आए, वो औरत उसने मेरे से आके नहीं बोला तो हमारे साथ ऐसा कुछ हुआ है पहाड़ पे। मैं उधर से अपने पापा को दो चार आदमियों को लेके थाने आया। थाने पे आके हमने रिपोर्ट लिखाई। रिपोर्ट लिखाने के बाद रिपोर्ट तो हमारी ले ली, लेकिन बोलता है थानेदार मैं दर्ज नहीं करूँगा। हम मेरे पापा ने बोले तू दर्ज क्यों नहीं करेगा? तो पहले मैं उसको कार्रवाई करूँगा, उसको जाके नहीं मैं मामले को देखूँगा, जब करूँगा दो चार दिनों में जब मेरे मन में आएगी तब। ऐसा कुछ हुआ है। अब हम सर धरने पे बैठने चाहते हैं, धरने पे बैठे हुए हैं थाने पे।
आपके साथ गांव में कौन कौन गया था?
गांव में मेरा पापा था, एक अख्तर है गांव का, एक तैयब है, मुजाहिद है, और एक
प्रेग्नेंट कौन है इसमें आपके इनमें से?
क्या जी
प्रेग्नेंट है कोई महीने?
प्रेग्नेंट मेरी भाभी है ना, वो जी छः महीने की है, उसके पेट में बच्चा है छः साढ़े छः महीने का
कितने महीने की? आपने उच्च अधिकारियों को कंप्लेंट की है क्या?
जी।
कोई कार्रवाई नहीं हुई आपके अभी तक?
हाँ थाने पे आए थे तो इसने यही बात बोलता है बार बार, दो बार आ गए तो पहले मैं कार्रवाई करूँगा, पीछे दर्ज करूँगा इसको।
मेडिकल भी नहीं कराया?
जी मेडिकल तो नहीं कराया।
क्या नाम है आपका?
इरफान।
ठीक।
दिनांक सोलह चार को बुआपुर गढ़ी क्षेत्र में जो लीज है और नांगल नांगल क्षेत्र में जो लीज है वहाँ पर और कुछ वहाँ के जो लोकल का जो काश्तकार हैं उनके बीच विवाद की सूचना आई थी। इस पर मौके पर पुलिस गई थी और पुलिस ने लोगों को समझाइश की गई थी और कुछ उसके पश्चात कुछ लोग यहाँ थाने पर आए थे जिन्होंने कोई इस संबंध में कोई रिपोर्ट पेश की थी, उसके पहलू पर जांच की जा रही है।
अब वो को दो महिलाएं हैं जो थाने के बाहर धरने पे बैठी हैं, इस बारे में क्या कहना है?
नहीं, थाने पे किस तरह की धरने की सूचना मेरे पास में नहीं है। धरने पर जो बात है और बाकी लोगों को सुना गया है, कुछ कल भी कल भी कुछ लोग आए थे जिनसे उनसे बारे में जांच की गई और जांच के आधार पर पूरी तरह निष्पक्ष कार्रवाई की जाएगी।